हलो सूपर इन्वेस्टर्स बात करेंगे PC जोलर्स के बारे में जिसमें कौर्टर टू से रिलेटेड न्यूज आई है कमपनी ने कौर्टर टू के रिजल का डेट डिकलर कर दिया है कमपनी का परफॉर्मस काफी शांतार रहा कौर्टर वन के रिजल के बाद में शेर ने अच्छी रिजनाब दिखाया बढ़ कुछ दिनों से शेर एकी रेंज में गुम रहा है और उपर जाने को तयार नहीं है क्योंकि मार्केट को अब वेट है कौर्टर टू के रिजल का अलाकि कमपनी ने स्प्रिट भी डिकलेर किया है बट मार्केट के लिए ज़रूरी होता है कि रिजल अच्छी आ है जून कौर्टर में कमपनी ने शांतार रिजल दिया था 156 क्रोर का प्रॉफिट दिया था कौर्टर वन में और अभी Walker to का रिजल कमपनी डिकलेव करने वाली है 19 October को 19 October को कमपनी Quarter to का रिजल डिकलेव करने वाली है तो दिखना ये है कि रिजल कैसे आते है हो सकता है मार्केट को अगर एक्सपेटेशन हो कि रिजल अच्छे आने वाले है तो शेर में तीजी देखने को मिलेगी और अगर मार्केट कन्फूजन के मावल में है तो शेर स्वैडवेजी जाएगा और रिजल्ट के बाद में ही हमें अपवर्ड मूँ या फिर डाउनवर्ड मूँ देखने को मिलेगा PC जूलर्स के शेर में तो 19 October काफी important रहेगा जिसका इंतजार रहेगा देखते हैं रिजल्ट कैसे आते हैं और मार्केट रिजल्ट के डिट डिकलरने के बाद कल कैसे reaction करता है काफी important रहेगा थैंक्यों फ्रेंट्स